नमस्कार, आपका स्वागत है। मैं dr dinesh sharma, Prakash Nethralaya एवं पंचकर्म केंद्र से। आज हम बात करेंगे प्रकृति के बारे में। प्रकृति, एक प्रकृति होती है हमारे आसपास की, जो कुदरत की जो हमारी प्रकृति है वो, दूसरी होती है हर मनुष्य की प्रकृति यानी कि उसका स्वभाव। हम अपने आसपास में देखते हैं कि कोई व्यक्ति ज्यादा गुस्से के स्वभाव वाला है, कोई व्यक्ति बहुत शांत है, कोई गंभीर स्वभाव का है, कोई बहुत चंचल है, किसी को गर्मी ज्यादा पसंद है, किसी को सर्दी का मौसम अनुकूल रहता है, कोई भोजन में बहुत तीखे मिर्ची मसाले वाली चीजों का इस्तेमाल करके खुश होता है, किसी को मीठी चीजों का इस्तेमाल करना ज्यादा प्रसन्नता देता है। क्या ये सिर्फ अभ्यास की वस्तु है कि आप जैसे माहौल में रहते हैं वैसे ही अपने आप को ढाल लेते हैं? क्या सिर्फ ये उतनी ही प्रकृति है? जी नहीं, इसके पीछे आपकी मूल प्रकृति का स्वभाव भी है। आयुर्वेद इसके बारे में कहता है, शुक्र शोणित संयोगे यो भवेत दोष उत्कट है, यानी कि गर्भ स्थापना के समय पर जिस दोष का मूल रूप में प्रादुर्भाव होगा, जिस दोष की मूल रूप में बढ़ोतरी होगी शुक्र के अंदर, शोणित के अंदर और दूसरे एनवायरमेंटल फैक्टर्स के अंदर, वैसे ही प्रकृति गर्भ की भी हो जाएगी। आइए जानते हैं कौन-कौन से फैक्टर्स ऐसे हैं जो गर्भ की प्रकृति को डिजाइन करने में अपना अपना रोल प्ले करते हैं। सबसे पहला पॉइंट है शुक्र और शोणित की प्रकृति, यानी कि माता और पिता का जैसा स्वभाव होगा उसी के अनुरूप ही गर्भ के अंदर दोषों की स्थापना होती है। दूसरा फैक्टर है माता का आहार विहार। गर्भ स्थापना के बाद गर्भ का पूरा पोषण माता से ही होता है, तो माता का आहार विहार, वो कैसा खाना खा रही है, किस प्रकृति का खाना खा रही है, उसकी अपनी प्रकृति के वो अनुकूल है या नहीं, इन सब फैक्टर्स का प्रभाव गर्भ की प्रकृति को डिसाइड करने में भी हेल्प करता है। आगे पॉइंट है माता की उम्र, यानी कि किस उम्र के अंदर गर्भ की स्थापना हुई है, क्या वो अर्ली थर्टीज में है, ये क्या अर्ली ट्वेंटीज में है, या कई दफा 40 साल के बाद अगर गर्भ स्थापना हो तो उसके अनुसार माता की मूल प्रकृति के स्वभाव में आने वाला जो बदलाव है वो भी गर्भ की प्रकृति को डिसाइड करने में, अफेक्ट करने में रोल प्ले करता है। आगे बात करेंगे महाभूतों के अंदर अगर कोई विकार आया है, यानी कि आकाश, वायु, अग्नि, जल और पृथ्वी, ये पांचों फैक्टर्स में से अगर कोई एक फैक्टर विकार युक्त है तो उसका असर भी गर्भ की प्रकृति को डिसाइड करने के ऊपर पड़ता है। किस मौसम के अंदर गर्भ की स्थापना हुई है, उस समय कौन से दोष का आधिक्य था, ये सब फैक्टर्स एक परम्यूटेशन और कॉम्बिनेशन के आधार पे गर्भ की प्रकृति को फाइनली डिसाइड करने में हेल्प करते हैं कि वात दोष की अधिकता ज्यादा रहेगी, पित्त दोष की अधिकता ज्यादा रहेगी या कफ दोष की अधिकता ज्यादा रहेगी। आयुर्वेद में सात तरह की शारीरिक प्रकृति को बताया गया है, वात, पित्त, कफ। देखिए, इन तीन फैक्टर्स में मानते हैं जब व्यक्ति के अंदर सिर्फ वात के गुण के अधिकता वाले लक्षण ज्यादा दिखाई दें तो वात प्रकृति, पित्त के गुण की अधिकता वाले लक्षण दिखाई दें तो पित्त प्रकृति, और कफ के गुणों वाले लक्षण अधिकता में दिखाई दें तो कफ प्रकृति मानी जाती है। आगे तीन पॉइंट हैं, वात, पित्त, पित्त कफ और वात कफ, इन दो दो दोषों के कॉम्बिनेशन से बनने वाली प्रकृति को द्वंद्वज प्रकृति के अंदर माना गया है। और सातवीं प्रकृति है सम प्रकृति, जिसे सर्वश्रेष्ठ प्रकृति माना गया है। इस प्रकृति में वात, पित्त और कफ, ये तीनों दोषों का अनुपात शरीर के अंदर बिल्कुल सही सही मात्रा में होता है, ना ही कोई दोष ज्यादा होता है ना ही कोई दोष कम होता है। इन सातों प्रकृतियों में से सर्वश्रेष्ठ प्रकृति सम प्रकृति है, उसके बाद कफ, उसके बाद पित्त, उसके बाद वात और अंत में द्वंद्वज प्रकृतियां एक कैटेगरी में मानी जाती हैं। इनको बहुत अच्छा नहीं माना जाता। आप श्रेष्ठता के आधार पर चार्ट में दिखाई गई प्रकृतियों की सीरीज के अकॉर्डिंगली समझ सकते हैं कि कौन सी प्रकृति ज्यादा अच्छी है और कौन सी प्रकृति के अंदर शरीर के अंदर रोग होने की संभावना ज्यादा रहेगी। आइए एक एक करके बात करते हैं कि हम अपनी प्रकृति को कैसे समझें। वात प्रकृति की बात करेंगे सबसे पहले। अल्प केशो कृशो रुक्षो वाचालश्च मानस आकाशचारी स्वप्नेशु वात प्रकृति को न रहे। क्या मतलब हुआ इस बात का? जिसके बाल बहुत कम हो, यानी कि बाल झड़ते हो, रूखे हो, सूखे हो, ड्राई हो, बहुत कम बाल हो, कृश हो जो दुबला पतला एकदम, कितना भी खाए लेकिन शरीर के अंदर वजन जिसका ना बढ़े, रुक्षता जिसकी शरीर में ज्यादा हो, कब्ज जिसको रहती हो, शरीर जिसका ड्राई हो, स्किन जिसकी ड्राई हो, रुक्षता शरीर के अंदर ज्यादा दिखे, वाचाल यानी कि अत्यधिक बोलने वाला, ज्यादा बातूनी जो लोग होते हैं वो वात प्रकृति की वजह से ही होते हैं। मन की चंचलता भी इसमें एक बहुत महत्वपूर्ण फैक्टर है। जिनके मन के थॉट प्रोसेस एकदम से एक्सट्रीम पॉजिटिव साइड में चले जाएं, एकदम से एक्सट्रीम नेगेटिव साइड में चले जाएं, ये वात दोष को ही प्रदर्शित करता है। और सपनों में भी जिनको आकाश में उड़ने के सपने आए, पक्षियों को उड़ता हुआ देखें, अपने आप को पहाड़ से जंप लगाता हुआ देखें, जैसे पंख उग गए हैं इस तरह से एरोप्लेन में उड़ाते हुए देखें, एरोप्लेन की तरह खुद को आकाश के अंदर जो भी फैक्टर्स हो सकते हैं, हवा के अंदर जो फैक्टर्स हो सकते हैं, उनके संदर्भ में जो सपने देखते हैं, ये भी वात प्रकृति का ही एक लक्षण है। आगे बात करते हैं पित्त प्रकृति पुरुष के लक्षण क्या है और उसको कैसे पहचानेंगे। अकाले पलितैर्व्याप्तो धीमान स्वेदी च उष्ण स्वप्ने ज्योतिषाम दृष्टा पित्त प्रकृति को नरे। इसका अर्थ क्या हुआ? जिसके समय से पहले बाल सफेद हो जाएं, यानी कि युवावस्था में ही जिनके बालों में सफेदी देखने को मिले, वो पित्त प्रकृति का एक लक्षण है। धीमान, जो बहुत बुद्धिमान जो लोग होते हैं, पित्त की वजह से ही बुद्धिमता व्यक्ति को मिलती है। और जिनको पसीना ज्यादा आता है, स्वेदी, जिनको पसीना बहुत ज्यादा आता है और जिनका स्वभाव में उष्णता है, जिनके स्वभाव में थोड़ा गुस्सा, क्रोध जो लोग करते हैं, ये पित्त प्रकृति की वजह से ही होता है। ऐसे लोग सपनों के अंदर भी बहुत तेज रोशनी को देखते हैं, जैसे कहीं आग लगी हुई देखते हैं, तेज उजाला कहीं से आ रहा है, हमेशा दिन के सपने उनको आएंगे, सूरज से संबंधित सपने उनको आएंगे। ऐसे लोगों की प्रकृति में पित्त दोष की अधिकता ज्यादा है, ऐसा मानना चाहिए। आगे हम बात करते हैं कफ प्रकृति पुरुष के लक्षण क्या होते हैं और कैसे पहचानेंगे कि शरीर में कफ दोष की अधिकता ज्यादा है। गंभीर बुद्धि स्थूल अंग स्निग्ध केशो महाबलय स्वप्ने जलाशय लोकी कफ प्रकृति को नर है। इसका अर्थ क्या हुआ? जिनकी बुद्धि बहुत गंभीर है, जो ज्यादा चिंतन करते हैं, ज्यादा गंभीरता से किसी भी विषय के बारे में सोचते हैं, वो कफ दोष की वजह से ही होता है। जिनके अंग बहुत स्थूल हैं, मोटापा ज्यादा है, स्निग्धता ज्यादा है शरीर के अंदर, स्किन कभी भी ड्राई नहीं होगी, ऑयली स्किन जिनकी रहती है, शरीर की पुष्ट बनावट जिन लोगों की है, वो कफ प्रकृति की वजह से ही होता है। सिन उनके बाल हमेशा घने होते हैं, उनके बाल हमेशा काले होते हैं, चिकनाई वाले होते हैं, ऑयली होते हैं और हमेशा घने होते हैं, और वो महाबलशाली लोग होते हैं। उनका शारीरिक और मानसिक जो सहन शक्ति है वो बहुत अधिक होती है। ऐसे लोग नींद के अंदर भी पानी से संबंधित ही सपनों को देखते हैं। जैसे या तो वो किसी नहर में तैर तैर रहे हैं, किसी नदी को पार कर रहे हैं, समुद्र में तैराकी कर रहे हैं, झरने के पास में बैठे हैं, इस तरह के सपने जिनको आते हैं, ये पूरा कोरिलेशन जिन लोगों के अंदर ज्यादा देखने को मिलता है उन शरीरों के अंदर कफ दोष की प्रधानता होती है, उनकी कफ डोमिनेंस प्रकृति मानी जाती है। जिन लोगों के अंदर दो दो दोषों की मिलीजुली अधिकता मिले वो द्वंद्वज प्रकृति के अंदर आएंगे, और जिन लोगों के अंदर तीनों ही दोषों के कुछ कुछ सिम्टम्स बैलेंस में दिखाई दें वो अपनी प्रकृति को समप्रकृति मान सकते हैं। देखिए, मनुष्य की कोई भी प्रकृति हो सकती है, उसके फैक्टर्स हमने बताए। माता पिता की प्रकृति कैसी थी उसका प्रभाव पड़ेगा। आप किन किन चीजों का अभ्यास अपने खाने में, रहने में, जीवन के अंदर कर रहे हैं, उन सब चीजों का प्रभाव आपकी मूल प्रकृति के ऊपर पड़ता है। लेकिन मूल प्रकृति के अंदर बहुत थोड़ा बदलाव ही एनवायरमेंटल सर्कमस्टेंसेस के अंदर रूटीन में जो हम चीजें फॉलो करते हैं बहुत थोड़ा प्रभाव उन सब चीजों से आता है। लेकिन ये पॉइंट नोट यहां पर किया जाए कि हर एक मनुष्य को अपने मूल शारीरिक प्रकृति को पहचान कर और उसको बैलेंस करने के लिए, तीनों दोषों के बैलेंस को बनाने के लिए जो भी दिशा निर्देश आयुर्वेद में दिए हैं या जो भी खाना पीना रहना सहना इंडिकेटेड है जो उसके तीनों दोषों को बैलेंस करेगा, ऐसी प्रैक्टिसेस को अपनाना चाहिए, ऐसी प्रैक्टिसेस को फॉलो करना चाहिए, ताकि अपनी प्रकृति को बैलेंस करके वो लोग लंबे समय तक निरोग रह सकते हैं, रोगों से बचे रह सकते हैं और बैलेंस करके अपने बॉडी को लंबी आयु को एंजॉय कर सकते हैं। देखिए, शारीरिक प्रकृतियों के अलावा आयुर्वेद में मानसिक प्रकृतियों का भी डिटेल में वर्णन किया गया है। सात्विक, राजसिक और तामसिक, ये तीन तरह की मानसिक प्रकृतियां बताई गई हैं। अगर आपने अपनी शारीरिक प्रकृति को तो पहचान लिया और मानसिक रूप से हमेशा आपके दिमाग में उथल-पुथल चलती है, तो एक बार इस इन इन प्रकृतियों को अगर हम समझेंगे तो आप बेहतर कोरिलेट कर पाएंगे कि आपकी मानसिक प्रकृति भी कैसी है। पहले बात करते हैं सात्विक प्रकृति की। सत्वगुण की जिन लोगों में अधिकता होती है ऐसे लोगों की प्रकृति सात्विक प्रकृति कही जाती है। सात्विक प्रकृति के लोग जो होते हैं बहुत शांत होते हैं, संतोषी स्वभाव के होते हैं, इनको क्रोध नहीं आता, किसी भी ऑड सर्कमस्टांसेस को भी बड़े आराम से सहन कर सकते हैं।
ऐसे लोग धर्म कार्य करने वाले होते हैं, परोपकारी होते हैं, किसी का भी दूसरे का नुकसान करने के बारे में कभी नहीं सोचते। काम, क्रोध, लोभ, मोह और अहंकार और भी जो दूसरे मानसिक दोष हैं उनका प्रभाव इनके ऊपर बहुत ना के बराबर होता है। विषम परिस्थितियों में ये अपने आप को ज्यादा बेहतर तरीके से टॉलरेट करके परिस्थितियों को अपने जीवन का निर्वाह कर सकते हैं। ये लोग प्रकृति के साथ तालमेल बनाकर अपनी दिनचर्या को हमेशा नियमित रखने की कोशिश करते हैं। ऐसे लोग जिनमें सत्व गुणों की प्रधानता है हमेशा प्रसन्न रहते हैं, मधुर वाणी इनकी होती है, हमेशा प्रसन्नता के साथ, मधुरता के साथ व्यवहार करते हैं दूसरे लोगों के साथ और प्रकृति के सभी जीवों को बराबर स्थान देते हुए ये अपने जीवन को चलाते हैं। ऐसे लोग सात्विक गुण की अधिकता वाले होते हैं। आगे बात करते हैं राजसिक प्रवृत्ति की। राजसिक जो प्रकृति है, ऐसे लोग राजा की तरह व्यवहार करते हैं। इनके अंदर काम, क्रोध, लोभ, मोह और अहंकार, ये पांचों गुणों का और भी जो मानसिक अवगुण हो सकते हैं उन सब का प्रभाव कम या ज्यादा मात्रा में देखने को मिलता है। ये लोग महत्वाकांक्षी होते हैं, भौतिक सुख सुविधाओं को हमेशा ही चाहने वाले होते हैं। उसके लिए थोड़ा बहुत अगर अपनी दिनचर्या में नियम को तोड़ने में अगर कुछ गड़बड़ भी करनी पड़े तो ये उससे चूकते नहीं हैं, अवश्य ही कोशिश करते हैं कि भौतिक संसाधनों की प्राप्ति हो, चाहे नियम से हटके इन लोगों को जाना पड़े। ऐसे लोग सुख में बहुत अधिक सुखी महसूस करते हैं और दुख में बहुत अधिक दुखी भी हो जाते हैं। ऐसे गुण जिन लोगों में होते हैं उनमें रज गुण की अधिकता ज्यादा होती है और उनको अपनी प्रकृति राजसिक प्रकृति के रूप में जाननी चाहिए। आगे बात करते हैं तामसिक प्रकृति की। जिन लोगों में तम गुण की अधिकता है उन लोगों की प्रकृति तामसिक प्रकृति कही जाती है। तम का अर्थ है अंधकार। अंधकार यहां पर जीवन में अंधकार से आप समझ सकते हैं, ज्ञान का अंधकार आप समझ सकते हैं। जिन लोगों को नशा करने की प्रवृत्ति है, मांस मदिरा का जो सेवन करते हैं, झगड़ालू प्रवृत्ति के ऐसे लोग होते हैं, अहंकारी, बहुत कूट कूट के इन लोगों में अहंकार भरा होता है। ये लोग अपने कार्य की सिद्धि के लिए साम दाम दंड भेद किसी भी तरह की अवस्था को अपनाकर सिर्फ अपने स्वार्थ की पूर्ति करने में यकीन रखते हैं। दूसरे व्यक्तियों को और दूसरे जीवों को ऐसे लोग कम महत्व देते हैं जिन लोगों में तामसिक गुण की अधिकता है। ऐसे लोग प्रकृति के साथ में तालमेल बनाने के बारे में कभी सोचते भी नहीं हैं। ये आपराधिक प्रवृत्ति के लोग होते हैं और ये बिना किसी कारण के ही हमेशा दुख का अनुभव करते रहते हैं। ऐसे गुण जिन लोगों में होते हैं उनकी प्रकृति को तामसिक प्रकृति जानना चाहिए। निरपवाद रूप से तीनों मानसिक प्रकृतियों के अंदर सर्वश्रेष्ठ सात्विक प्रकृति कही जाती है। जिन लोगों के अंदर राजसिक और तामसिक गुण कुछ मात्रा में हैं भी, उन्हें भी हमेशा बिना संकोच के नियमित रूप से बहुत रिग्रस होकर अभ्यास करना चाहिए कि वो अपनी प्रकृति को, अपने मानसिक प्रकृति को सात्विक गुणों की तरफ मोल्ड करने के लिए यथासंभव प्रयास करते रहें। देखिए, शारीरिक प्रकृति और मानसिक प्रकृति के ऊपर एनवायरनमेंट का भी प्रभाव पड़ता है। आप किस तरह की चीजें खाते हैं, कैसे आप सोचने का अभ्यास करते हैं, किस तरह की चीजों को आप अपनी लाइफ में अडेप्ट करने के बारे में तत्पर रहते हैं, इन सब चीजों की कॉम्बिनेशन से ही आपकी मूल प्रकृति एक दिशा में चलती है। हमेशा अपनी प्रकृति को सम बनाए रखने के लिए और सात्विक बनाए रखने के लिए हर मनुष्य को अभ्यास करना चाहिए। एक उम्र के बाद तकरीबन 50 या 60 साल की अवस्था होने के बाद बहुत सारे लोगों का ऐसा मानना है कि अब उनका मूल स्वभाव पक गया है, अब उसमें बदलाव नहीं हो सकता, सारी उम्र उन्होंने इसी प्रकृति के साथ अपने जीवन को जिया है, अब वो शारीरिक और मानसिक रूप से ढल गए हैं, अब उसमें वो बदलाव नहीं कर पा रहे हैं। देखिए, किसी भी उम्र की अवस्था में अगर आप ये पहचान लेते हैं कि आपकी मूल प्रकृति कैसी है और उसमें बदलाव करने के क्या-क्या तरीके हो सकते हैं, तो उसका लाभ सिर्फ और सिर्फ आपको ही मिलेगा। और उम्र की किसी भी अवस्था के अंदर जब आप बदलाव की शुरुआत करते हैं तो पूर्ण ना सही लेकिन आंशिक लाभ निश्चित ही आपको मिलेगा और आप उसके बाद जो आने वाले रोगों का जो डर है उसको आप अवॉइड कर सकते हैं और आरोग्य को, अपने जीवन को सुखपूर्वक भोगने के बारे में, सुखपूर्वक व्यतीत करने के बारे में आप अपनी प्लानिंग कर सकते हैं। उम्मीद है आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। हम आगे आने वाले वीडियोज में वात, पित्त और कफ प्रकृति के बारे में और बहुत डिटेल से चर्चा करेंगे और आपको बताएंगे कि तीनों प्रकृतियों के और क्या-क्या गुण होते हैं। हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी एक लिंक दिया है जिसको फॉलो करके आप अपनी शारीरिक प्रकृति का ठीक-ठीक अंदाजा लगा सकते हैं और उसको सम बनाने के लिए क्या आपको प्रयास करने चाहिए उनके बारे में भी जान सकते हैं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमें कमेंट करके बताएं कि आयुर्वेद से आप किस तरह से अपने जीवन को समझ पा रहे हैं और उसको बेहतर बनाने के बारे में विचार कर पा रहे हैं। सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुख भाग भवेत्। धन्यवाद।